हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों, जैसे आपको पता है कि Male Constable का जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर में हो चुका था, अक्टूबर एंड में और नवंबर की एक दो तारीख को, और लगभग छह महीने होने को हो रहे हैं। आपके एग्ज़ाम के रिजल्ट का कोई भी अता पता नहीं है। कोर्ट में बार बार जाता है मामला, लेकिन कभी एचएसएससी जवाब मांग लेता है, कभी कुछ कह देता है कि मतलब डेट पे डेट जो है कोर्ट में मिलती जा रही है। किसी को भाई साहब कुछ भी नहीं पता रिजल्ट कब आएगा। ठीक है, बच्चों ने मेहनत की हरियाणा पुलिस के एग्जाम में और आज जो है उनकी एज भी जा रही है धीरे धीरे करके, और जो है अब बच्चे जो है सड़क पे उतर चुके हैं। पहले आपको सभी को पता है कि अंबाला अनिल विज जी के पास गए, आज जो है कुछ स्टूडेंट जो है नवीन जय हिंद के पास गए हैं और उन्होंने जो है सभी को, सभी स्टूडेंट्स को कहा है कि आप सभी स्टूडेंट जल्दी से जल्दी जो है अपने सड़क पर उतरें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इकट्ठे हो ताकि Male Constable का रिजल्ट जल्दी से जल्दी आ सके। दोस्तों अगर आप इकट्ठा नहीं होंगे तो, तो दोस्तों इसमें आपका ही नुकसान है। सब स्टूडेंट सुन ले, इसमें आपका ही नुकसान है, एचएसएससी को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो कांस्टेबल की भर्ती है ना उसका रिजल्ट आने से काफी बच्चों की जो है सारे रास्ते खुल जाएंगे, क्योंकि कई बच्चों का जो है भविष्य इस भर्ती पे अटका हुआ है। कईयों का सिलेक्शन होगा, कईयों का नहीं होगा। जिनका सिलेक्शन नहीं होगा वो अपना आगे का फ्यूचर का सोचेंगे कुछ ना कुछ, अगला अपने जो कोई बिजनेस करेंगे या काम धंधा करेंगे या फर्दर स्टडीज करेंगे, वो स्टूडेंट्स के ऊपर है सब कुछ, क्या वो क्या करना चाहते हैं। लेकिन अगर ये लंबा चलता है तो उतने में आपका टाइम भी वेस्ट होगा दोस्तों। आग क्योंकि एचएसएससी एक ऐसा कमीशन है, आपने देख लिया होगा क्लर्क में उसने देखो तीन साल हो गए क्लर्क की भर्ती को हुए और उसमें बच्चों ने ज्वाइनिंग भी कर लिया, और अब देख लो कोर्ट ने क्या डिसीजन दिया है कि रिजल्ट दोबारा आएगा। तो दोस्तों अब ये सोचना आपने है, आपने सब में मिलकर आगे आना होगा, अपने हक की आवाज उठानी पड़ेगी, वरना दोस्तों बेरोजगारी इतनी है कि धीरे धीरे टाइम निकलता जाएगा और जो है आगे बेरोजगारी बहुत होने वाली है। तो इसलिए मैं आग्रह करता हूं सभी भाई जल्दी से जल्दी हो, सिलेक्शन जिसका होना हो जाएगा, जिसका नहीं होगा वो अपना आगे की देख लेगा उसने क्या करना है आगे फर्दर। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ सभी भाई ज्यादा से ज्यादा उन बच्चों के साथ लगे जो आगे आए हुए हैं। अगर साथ आएंगे तो कोर्ट भी जल्दी जल्दी सुनवाई करेगा, सरकार पर प्रेशर बनेगा, और सरकार पर प्रेशर बनेगा तो ऊपर से जो है कमीशन को आदेश आएगा कि आप इसका रिजल्ट जल्दी से जल्दी निकालें। तो इसलिए मैं आग्रह करता हूं कि स्टूडेंट सभी मिलके इकट्ठा हो। खाली मेहनत करने से दोस्तों कुछ नहीं होगा, अगर मेहनत करने का फल मिलेगा ना तभी कुछ फायदा है। बेकार में मेहनत कराएंगे तो कुछ मिलेगा नहीं, क्योंकि सीईटी एग्जाम अब आप देख लो अप्रैल की बात हो रही थी और अप्रैल के बाद अब ये अगस्त में जाने के जो है सीईटी एग्जाम हो रहा है। कहाँ फरवरी में सीईटी एग्जाम हो रहा था और अब आपके सामने नतीजा है।
इसलिए मैं कह रहा हूं दोस्तों, सब मिलकर जो है आगे आएं, इस बेरोजगारी को भी खत्म करें और एक दूसरे का साथ दें, ताकि हम आगे ऐसे भी एचएसएससी के लिए काम करते लिए दोस्तों के लिए जो है आगे से आगे समस्या को सुनो स्टूडेंट्स की और सभी इस इस चीज में शामिल हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में यही संदेश आपको देना था। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you.